हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में कक्षा 10 के विज्ञान का एक मॉडल पेपर को देखने वाले हैं, जो कि आपके पेपर के लिए अति महत्वपूर्ण है। आप अगर आप इस मॉडल पेपर के प्रश्नों को अच्छी तरह से समझते हैं और लगाते हैं तो आप अपने बोर्ड एग्जाम में 70 नंबर में से 70 नंबर आवश्यक रूप से 100% चांस है कि आप पा सकते हैं। ये प्रश्न मॉडल पेपर से ही फंसते हैं। देखते हैं प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न खंड ए में दिया फिजिक्स के, किसी वस्तु का वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब बन सकता है। तो किसी वस्तु का वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब अवतल दर्पण द्वारा बनता है। कब बनता है? जब किसी वस्तु को दर्पण के मुख्य अक्ष और फोकस दूरी के बीच रखा जाता है तो दर्पण होता है, दर्पण के पीछे बनता है। अगर यहाँ वस्तु रखते हैं तो प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है और सीधा बनता है, आभासी होता है, वस्तु से बड़ा होता है। दूसरा क्वेश्चन दिया है कि प्रतिरोधकता की एसआई मात्रक क्या है। जो प्रतिरोधकता की एसआई मात्रक होता है वह ओम मीटर होता है। क्या होता है? ओम मीटर होता है। यहाँ मीटर स्क्वायर दिया है या गलत दिया है, यहाँ पर ओम मीटर होगा, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला दिया कि विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने की युक्ति क्या है। जो विद्युत ऊर्जा को उत्पन्न करने की युक्ति होती है उसे जनरेटर कहते हैं। क्या कहते हैं? जनरेटर, जिसे जनित्र भी कहा जाता है। अगला प्रश्न दिया कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को परिवर्तित किया जा सकता है, तो पच्छावि द्वारा जो होता है उसके द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है। अगला प्रश्न दिया है कि वाहनों में किस प्रकार के दर्पण को पश्च दर्पण देखने की वरीयता दी जाती है, आपको इसको लिखना है। किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेमी है, वस्तु का लेंस कितनी दूरी पर रखे कि इसके द्वारा बना प्रतिबिंब 10 सेमी दूर पर बने, आपको एक क्वेश्चन कॉल करना है। जरा दृष्टि दोष क्या है, इसका निवारण कैसे होता है, आपको इसको लिखना है। जरा दृष्टि दोष में व्यक्ति को न तो निकट की वस्तु अच्छे से दिखाई देती है न कि दूर का, यानी दोनों द्विफोकल लेंस का इसमें उपयोग किया जाता है। अगला देखिए कि प्रकाश के परावर्तन की आपको नियम लिखना है। जो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं, आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होता है, अभिलंब यानी आपतित किरण अपवर्तित किरण अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। यहाँ पर 20 सेमी वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण के सामने 5 सेमी दूरी पर 15 सेमी की दूरी पर रखी वस्तु के प्रतिबिंब की आपको स्थिति ज्ञात करें। अथवा लेंस क्या है, प्रकाशित गुणों के आधार पर यह कितने प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस की फोकस दूरी लेंस के बीच प्रतिबिंब को किरण बताना है। अगला प्रश्न दिया कि किसी चालक के प्रतिरोध किन किन कारकों पर निर्भर करता है, दिए गए पदार्थ के किसी एल की को इसका मान ज्ञात कर लेना है। अथवा आप किसी विभवांतर दिया कि विभवांतर की परिभाषा और मात्रक दीजिए। 10 ओम, 20 ओम, 30 ओम के प्रतिरोध में यदि समांतर क्रम श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए तो समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा। वेरी सिंपल क्वेश्चन है। जब समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो तुल्य प्रतिरोध R one plus R two plus R three dot dot होता है। समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो वन अपान आर बराबर one upon R one plus one upon R two होता है। उस अगला क्वेश्चन दिया है कि विद्युत मोटर का नामांकित चित्र आरेख सिद्धांत से स्पष्ट कीजिए। यह प्रश्न आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप यह सात नंबर का प्रश्न है। अगर आप चाहते हैं कि आपका सात नंबर सेफ रहे तो आपको विद्युत मोटर का नामांकित चित्र और विद्युत जनित्र का यानी जनरेटर का आपको हंड्रेड प्रतिशत सात नंबर आपको दिलाएगा। यह मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी, इसलिए आपको यह आपको यह याद करके जाना है। अगला खंड ख में दिया है कि Z N plus C U S O four equal to Z N S O four plus C U की रासायनिक अपक्रिया किस प्रकार की। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सी यू है, जेड एन जो कि सी यू को विस्थापित कर दिया, क्या किया, विस्थापित कर दिया, अर्थात यह एक विस्थापन अपक्रिया है। कौन सी अपक्रिया है, विस्थापन अपक्रिया है। जल की कठोरता को दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो जल की कठोरता को दूर करने के लिए विरंजक चूर्ण का उपयोग किया जाता है, यानी पोटास एलम का प्रयोग किया जाता है। इसका सूत्र होता है K two S O four A L two S O four का whole twice into twenty four H two O. अगला प्रश्न दिया कि ओ एच क्रियात्मक समूह कहाँ है। जहाँ ओ एच आता है वहां पर लिखता रहता है ऑल, जिसमें ऑल लिखा है वह ओ एच समूह है। किसमें लिखा है ऑल, तो ब्यूटेनॉल में। Option number B is right answer. अगला दिया कि रेडॉक्स अपक्रिया क्या है, रासायनिक अपक्रिया का उदाहरण देते हुए समझाइए। आपको रेडॉक्स अपक्रिया बताना है। रेडॉक्स अपक्रिया मतलब जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन दोनों अपक्रिया होती है उसे रेडॉक्स अपक्रिया कहते हैं। बेकिंग सोडा बनाने की विधि का वर्णन कीजिए। और आपको इस केमिस्ट्री में शामिल समीकरण को बनाने के लिए, जैसे बेकिंग सोडा बनाने के लिए carbon di baking soda, sodium carbonate, नौसादर, ये सब बनाने की विधियों को आपको अवश्य रूप से वर्णन करके जाना है। आधुनिक आवर्त सारणी के आपको नियम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आपकी लिए I P S C नाम भी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। दिया कि C S three C S two आपको नामकरण करना है, इधर से गिनती कर देंगे one two three four five. आपको क्या करना है, पहले गिनती करना है। गिनती करेंगे कैसे, इधर हो जाएगा one carbon, two carbon, three carbon, four carbon, five carbon. जब फाइव कार्बन हो गए तो आपको जोड़ लेंगे फोर का four comma four di two di ethyl di ethyl di ethyl pentanoic acid. आप इसका I P S C नाम लिख लेंगे। इसके बाद यहाँ पर दिया है, इसका कर सकते हैं वन टू थ्री फोर। यहाँ पर दिया है कि टू क्लोरो टू क्लोरो और इसके बाद कितना है फोर ब्यूटेनॉल कर सकते हैं। कहा कि संक्षारण किसे कहते हैं, धातुओं के संक्षारण रोकने की दो विधियां आपको लिखना है। संक्षारण का मतलब क्या होता है जानते हैं, लोहे पर जंग लगने की क्रिया संक्षारण कहलाती है। अगला दिया कि कार्बनिक टिप्पणी देना है, कार्बनिक यौगिकों पर, साबुन की सफाई पर, समजात श्रेणी पर। अथवा आप इस समीकरण को हल कीजिए, एथेनॉल को सोडियम से क्रिया किया जाता है, एथिल अल्कोहल को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है, मेथेनॉल को वायु में जम किया जाता है, एथेनॉइक अम्ल को एथेनॉल से क्रिया किया जाता है।
उसके बाद है एथेनोइक अम्ल को सोडियम कार्बोनेट के साथ गर्म किया जाता है, एथेनोइक अम्ल को सोडियम हाइड्रोसाइनाइड के साथ और एथिल अल्कोहल को के उपस्थिति में ऑक्सीकरण किया जाता है। खंडगा में आपको बायोलॉजी से प्रश्न दिया है, कहा है कि निम्न में से कौन सा मानव का मादा का जनन तंत्र नहीं, जो शुक्रवाहिका होता है, मादा का जनन तंत्र नहीं होता है। जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत क्या है? जीवाश्म ऊर्जा का मतलब जो कोयला होता है जीवाश्म ऊर्जा का स्रोत है और बाकी सब नवीनीकरण ऊर्जा के स्रोत है। अगला प्रश्न दिया कि पवन चक्कियों का उपयोग किन किन कार्यों के लिए होता है? तो पवन चक्कियों का उपयोग यांत्रिक कार्यों के लिए होता है। किस कार्यों के लिए? यांत्रिक कार्यों के लिए। वे पदार्थ जो जैव प्रक्रम को अपघटित कर देते हैं क्या कहलाते हैं? जो पदार्थ जो जैव प्रक्रम को अपघटित कर देते हैं उसे जैव निम्नीकरण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जैव निम्नीकरण कहा जाता है। अगला प्रश्न दिया कि स्वपोषी के लिए आपको आवश्यक परिस्थितियों में से कौन से उत्पाद उत्पाद होते हैं, इसको बारे में बताता है। पुष्प के बीजांड की नामांकित चित्र बनाना है। जैव निम्नीकरण को आपको परिभाषित करने वाले कारकों को, प्रभावित करने वाले कारकों को बताना है। कायिक प्रवर्धन क्या है, आपको उदाहरण देकर समझाइए, अथवा आप मादा जनन का नामांकित चित्र बनाना है। ये भी आप प्रश्न के लिए आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। लिंग गुणसूत्र किसे कहते हैं? मानव लिंग में, मानव में लिंग का निर्धारण कैसे होता है, इसको बताना है। जीवाश्म क्या है, जैव प्रकरण के विषय को दर्शाते हैं, आपको इसके बारे में वर्णन करना है। मानव पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए, यह प्रश्न आपके हर एग्जाम में पूछा जाता है, आपको यह तैयार करके जाना है और अपना सात नंबर सेव कर लेना है। उसके बाद दिया है कि पादपों में परिवहन से आप क्या समझते हैं तथा भोज्य पदार्थों के स्थानांतरण के बारे में आपको लिखना है। इन सभी प्रश्नों को आपको तैयार करके जाना है अगर आप चाहते हैं अपने बोर्ड एग्जाम में सत्तर में से सत्तर नंबर प्राप्त करने का, तो आप।